का यूट्यूब चैनल Technical Bhati पे। हमारे इस चैनल पे जो driving licence रिलेटेड वीडियोज हैं कुछ लोगों के कमेंट आ रहे थे, जिसमें वो बोल रहे थे कि सर driving licence dispatch होने में कितना टाइम लग रहा है वो आप बता दीजिए। आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि जो driving licence है उसको डिस्पैच होने में कितना समय लग रहा है, उसी के बारे में पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो चलो जी वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल से तो सब्सक्राइब को कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा, जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। किसी भी सर्च इंजन में सर्च करते हैं परिवहन, अब जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है होम परिवहन सेवा, यहाँ पे क्लिक करते हैं। उसके बाद ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करके driving licence related services पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं, किस स्टेट से लाइसेंस के लिए प्रोसीड किया था। उसके बाद स्किप पे क्लिक करके एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालते हैं, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालते हैं, ये कैप्चा वर्ड यहाँ पे डाल के सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद इस तरीके से एप्लीकेशन लॉगिन होके आ जाती है। इस पेज पे नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे ये जो एप्लीकेशन है इसका जो स्क्रूटनी कंप्लीट हुआ है 18 अप्रैल में स्क्रूटनी कंप्लीट हुआ है। ड्राइविंग टेस्ट और रिजल्ट जो रिकॉर्ड हुआ है वो 19 अप्रैल में हुआ है। driving licence अप्रूव भी 19 अप्रैल को हो गया था। वहीं driving licence printing जो है वो 21 अप्रैल को कंप्लीट हुआ है। और dl dispatch by post जो driving licence जो डिस्पैच हुआ है 26 अप्रैल को ये डिस्पैच हो गया है, यानी कि प्रिंटिंग के पांच दिन बाद ही driving licence dispatch हो गया है। मीन्स लगभग वन वीक का टाइम इसमें लग रहा है। प्रिंटिंग के बाद एक एप्लीकेशन और लॉगिन कर लेते हैं। दूसरी एप्लीकेशन लॉगिन कर लिया हमने। यहाँ पे 12 जनवरी को स्क्रूटनी कंप्लीट हुआ था और स्क्रूटनी मीन्स डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और जो फोटो सिग्नेचर जो कैप्चर हुए हैं, जो बायोमेट्रिक डिटेल रिकॉर्ड हुई है वो 12 जनवरी को रिकॉर्ड हुई है। ड्राइविंग टेस्ट का रिजल्ट रिकॉर्ड हुआ है 13 जनवरी को। driving licence अप्रूव भी 13 जनवरी को हो गया था, 13 जनवरी 2023। driving licence प्रिंट हुआ है 16 अप्रैल को और वहीं driving licence dispatch हो गया 20 अप्रैल को डिस्पैच हो गया है। एक एप्लीकेशन और लॉगिन कर लेते हैं। जो एप्लीकेशन है ये रिन्यूअल लाइसेंस की एप्लीकेशन है। यहाँ पे देख सकते हैं जो प्रिंटिंग प्रोसेस कंप्लीट हुआ है 20 अप्रैल को हुआ है। वहीं driving licence जो डिस्पैच हुआ है 26 अप्रैल को डिस्पैच हुआ है, तो इसमें वन वीक का टाइम लग गया है। प्रिंटिंग के बाद डिस्पैच होने वन वीक का टाइम लग गया है। और यहाँ से जैसे ही डिस्पैच का यहाँ पे आ जाता है कंप्लीटेड, तो यहाँ पे एक ट्रैकर नंबर लग जाता है, तो इसके थ्रू देख सकते हैं हम कि हमारा driving licence कहाँ पर पहुंचा है।
यहाँ पे डिस्पैच डेट दिख जाएगी, किस डेट में आइटम बुक हुआ है। तो ट्रैक करके, इसके थ्रू ट्रैक करके भी आपको दिखा देता हूँ, इसको कॉपी कर लेते हैं। उसके बाद किसी भी सर्च इंजन में सर्च करते हैं आर्टिकल ट्रैकिंग। अब जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है ट्रैक कंसाइनमेंट, इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे उस कंसाइनमेंट नंबर को डाल देंगे और इसको कैलकुलेट करके यहाँ पे डाल देंगे। जैसा यहाँ पे आ रहा है उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे डालना है और उसके बाद सर्च पे क्लिक कर देंगे। इस तरीके से आ जाता है। यहाँ पे दिख जाएगा 25 अप्रैल को Lucknow B N P S P S P hub item book हुआ था और आइटम डिलीवर कब हुआ था तो 27 अप्रैल को ही आइटम डिलीवर हो गया था। दो दिन बाद घर पे भी ड्राइविंग लाइसेंस आ गया है। इसी तरीके से एक एप्लीकेशन और लॉगिन कर ली है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा सूट ने कब कंप्लीट हुआ है, ड्राइविंग टेस्ट का रिजल्ट कब रिकॉर्ड हुआ है, ड्राइविंग लाइसेंस अप्रूव कब हुआ है, प्रिंटिंग कब हुआ है और डिस्पैच कब हुआ है। यहाँ यहाँ पे आप देख सकते हो प्रिंटिंग के तीन दिन बाद ही ड्राइविंग लाइसेंस डिस्पैच हो गया है। जैसे ही डिस्पैच हो जाता है तो यहाँ पे एक ट्रैकर नंबर भी लग जाता है, इसके थ्रू देख सकते हैं आप कि ड्राइविंग लाइसेंस आपका कहाँ पर पहुंचा है। तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन है। तो आपने यहाँ पे देखा कि किसी किसी ड्राइविंग लाइसेंस को डिस्पैच होने में तीन दिन का टाइम लग रहा है, किसी को चार दिन का लग रहा है, किसी को पांच दिन का लग रहा है और किसी को वन वीक का टाइम लग रहा है। तो ये जो टाइम है अलग अलग एप्लीकेशन में ये टाइम अलग अलग हो सकता है। वन वीक भी टाइम लग सकता है, टू वीक का भी टाइम लग सकता है। ये डिपेंड करता है आर, जो आरटीओ में कितना लोड है। वहां पे अगर लोड ज्यादा होगा, ज्यादा एप्लीकेशन होगी तो इसमें जो अप्रूवल है इसमें टाइम लग जाता है। और ये जो प्रिंटिंग प्रोसेस है ये जो है इसमें अभी टाइम लग रहा है। जो लेटेस्ट एप्लीकेशन है उनका तो प्रोसेस ड्राइविंग लाइसेंस प्रिंटिंग का काफी तेजी से कंप्लीट हो रहा है और जो जनवरी के जनवरी की भी मैक्सिमम एप्लीकेशन का ड्राइविंग लाइसेंस प्रिंट हो चुका है। और फरवरी की जो लास्ट की एप्लीकेशन स्टार्टिंग के जो फर्स्ट वीक है उसकी तो प्रिंटिंग प्रोसेस मैक्सिमम एप्लीकेशन का कंप्लीट हो चुका है। जो बाकी की फरवरी के दस तारीख के बाद की जो एप्लीकेशन है उनमें भी कुछ का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है ड्राइविंग लाइसेंस प्रिंट का, कुछ का रह रहा है, वो भी उम्मीद है जल्द ही हो जाएगा। और dl dispatch by post, तो ये जब बुक हो, होता है और वहां से भेजा जाता है तो टाइम लग जाता है इसमें। तो ये लोड के ऊपर बात है कितना लोड है वहां पे, कितनी एप्लीकेशन है, तो उसी के अकॉर्डिंग टाइम लग जाता है। और इसी ऐसा यहाँ पे है अप्रूवल, जो ड्राइविंग लाइसेंस अप्रूवल है तो ये भी उसी पे डिपेंड करता है कि कितनी एप्लीकेशन है। ज़्यादा एप्लीकेशन होती है तो ज़्यादा टाइम इसमें लग सकता है और एप्लीकेशन कम है तो कम टाइम इसमें लगता है। तो उम्मीद है जी वीडियो आज की आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज की आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई आपका डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। लाइसेंस रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन आप देखना चाहते हो सिंपली यहाँ पे लाइसेंस डाल दीजिएगा।
जैसे लाइसेंस यहाँ पे डालोगे, चाहे लर्निंग लाइसेंस हो, permanent driving licence, renewal, duplicate, address change, name change और भी काफ़ी लाइसेंस रिलेटेड वीडियो मैंने अपलोड कर रखी है, इनको आप देख सकते हैं। सोशल साइट पर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो अबाउट पे क्लिक करके इस पेज पे नीचे की तरफ आइएगा, सोशल साइट के लिंक हमने यहाँ पे दिए हुए हैं। और जैसे कोई नई इंफॉर्मेशन आएगी लाइसेंस से रिलेटेड तो वो मैं आपके लिए अपलोड कर दूंगा। और जैसे ही फरवरी का ड्राइविंग लाइसेंस प्रिंट का प्रोसेस कंप्लीट होगा और मार्च का जैसे ही स्टार्ट होगा तो उससे रिलेटेड भी आपके लिए अपलोड कर देंगे वीडियो। ऐसी वीडियो पाने के लिए जुड़ना चाहते हो इस चैनल से सब्सक्राइब को कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।